दोस्तों, Shehnaaz Kaur Gill ने इस वक्त ऐसा बयान दे डाला है जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, जब से शहनाज ने दोबारा शूटिंग शुरू की है तब से उनका हर बयान चर्चा में रहता है और अब Shehnaaz Gill ने ऐसा बयान दे डाला है जिसने पूरी बॉलीवुड इंडस्ट्री के साथ साथ पूरे सोशल मीडिया पर भी भूचाल ला दिया है। जी हाँ दोस्तों, शहनाज के मुंह से ये बयान सुनकर सबके रोंगटे खड़े हो गए हैं और मैं तो सभी व्यूवर्स से भी यही कहूँगी कि प्लीज़ दोस्तों, अगर आप दिल के कमज़ोर हैं तो ये Video बिल्कुल भी ना देखें। दोस्तों आपको बता दें, Shehnaaz Gill का ये बयान काफ़ी भावुक है और ये आपकी आंखों में आंसू भी ला सकता है। दोस्तों आपको बता दें, पिछले दिनों अपनी पहली फिल्म की प्रमोशन के दौरान शहनाज ने कई सारे इंटरव्यूज दिए। उसके बाद शहनाज ने हौसला रख के बाद लूसीफर की भी शूटिंग की और उसका प्रमोशन भी किया। उनका वो Video भी मिलियन में गया। उनका जो उन्होंने ट्रेलर डाला था अपने इंस्टाग्राम पर वो मिलियन में गया, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। उसके बाद उन्होंने कई सारी एड Video भी शूट की और सिद्धार्थ को गए हुए तीन महीने से ऊपर बीत चुके हैं और शहनाज ने पूरी तरह से अपने आप को संभाल लिया है। लेकिन आपको बता दें, जहां उनकी हंसी है वीडियोस के अंदर, तो वहीं इस वीडियोस, इन जितनी भी वीडियोस उन्होंने शूट की हैं सिद्धार्थ के जाने के बाद, चाहे वो हैबिट सॉन्ग हो, चाहे वो तू यहीं है सॉन्ग हो, या इनका एड Video हो, या लूसीफर हो, कोई भी Video आप अगर ध्यान से देखें तो शहनाज की हंसी के पीछे जो उनका दर्द है वो छुपा हुआ है। उनकी आंखों में सिर्फ और सिर्फ सिद्धार्थ दिखाई देते हैं। दोस्तों आपको बता दें, सोशल मीडिया पर एक हाल ही में Video जोरों शोरों से वायरल हो रही है। इस Video में शहनाज जो हैं ये कहती हुई नजर आ रही हैं कि सिद्धार्थ मेरा सब कुछ है। आप सबको याद होगा जब माधुरी दीक्षित मैम ने स्टेज के ऊपर सभी लोगों के सामने ये पूछ डाला था कि आपका ड्रीम बॉय कौन है, तो शहनाज ने खुलेआम एक्सेप्ट किया था, खुलेआम बोला था कि Siddharth Shukla. जी हाँ, सिद्धार्थ में सारे गुण हैं जो मैं चाहती हूँ एक ड्रीम बॉय में जो होता है वो सारी चीज़ें हैं इसके अंदर, और मुझे ऐसा ही लड़का चाहिए और ऐसा ही क्या यही चाहिए और यही है मेरे सपनों का राजकुमार। वेल आपको बता दें दोस्तों, जब Siddharth Shukla की मृत्यु हुई थी तब भी शहनाज को यकीन नहीं था कि मेरा सिद्ध सिर जो है चला गया है और एम्बुलेंस में लेटा हुआ है। वो दौड़ी दौड़ी भागी भागी गई और उनके तलवे रगड़ने लगी और उठ जा सिद्धार्थ, उठ जा सिद्धार्थ कहने लगी। सभी शहनाज के इस प्यार को देखकर भावुक हो गए थे। काफ़ी दर्दनीय ये जो सीन था उस वक्त का था। कभी भी दिमाग से हमारे भी ये जो सीन है, ये मोमेंट है शहनाज के, वो निकल नहीं पाते हैं। दोस्तों आपको बता दें, शहनाज कौर गिल का इंटरव्यू आया था एक हौसला रख के दौरान।
और दिलजीत दोसांझ भी वहाँ पर मौजूद थे, सोनम बाजवा भी मौजूद थी। वहाँ पर शहनाज का जो इंटरव्यू था दोस्तों, शहनाज उस इंटरव्यू में रोई भी थी, आप सभी को याद होगा। लेकिन उस इंटरव्यू के कुछ पार्ट्स जो थे दोस्तों वो नहीं दिखाया गया। ज़्यादातर न्यूज़ चैनल्स और सोशल मीडिया पर भी सिर्फ मसाला और सनसनी को ही छापने पर या दिखाने को तवज्जो देते हैं। किसी के दिल पर क्या बीत रही है या उनके दिल की क्या फीलिंग्स हैं, उन्हें इस बात से कोई लेना देना नहीं होता है। आपको बता दें दोस्तों, हमारे एक करीबी सूत्रों ने हमें बताया कि Shehnaaz Gill ने उस इंटरव्यू के दौरान अपनी निजी ज़िंदगी और Siddharth Shukla से जुड़े सवालों के भी जवाब दिए थे, लेकिन सोशल मीडिया और न्यूज़ चैनल न्यूज़ चैनल्स पर बस फिल्म का प्रमोशन ही दिखाया गया था उस वक्त। आपको बता दें दोस्तों, सूत्रों के मुताबिक उस इंटरव्यू के दौरान शहनाज ने ये भी बताया था कि अगर उस 2 सितंबर की रात को अगर सांसों ने साथ ना छोड़ा होता तो सिड उनके पति होते। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि सिद्धार्थ मेरे लिए भगवान था और है और हमेशा रहेगा, और माँ rita shukla भी, क्योंकि ये दो इंसान हैं मुंबई के अंदर जिनकी मैं बेहद रिस्पेक्ट करती हूँ। और सिद्धार्थ था जिसकी वजह से मैं बॉम्बे में इतने दिन तक रह पाई, वो मेरा मेंटर, मेरा केयर टेकर, मेरा सब कुछ था। ये तो उन्होंने डांस दीवाने थ्री के सेट पर भी कहा था और इंटरव्यू के दौरान भी कहते कहते वो भावुक हो गई थी दोस्त। लेकिन होने को कुछ और ही मंजूर था। हम एक ही घर में रहते थे, इकट्ठे खाना खाते थे, इकट्ठे घूमने जाते थे। सना आगे ये भी कहती हैं उस इंटरव्यू के दौरान कि मैक्सिमम रियलिटी शो में भी इकट्ठे जाया करते थे। हम एक परिवार की तरह सिद्धार्थ के घर पर रहते थे और मुझे कभी ऐसा नहीं लगा कि मैं शुक्ला परिवार का हिस्सा नहीं हूँ। यहाँ तक कि माँ rita shukla कहीं किसी शादी पार्टी या कोई फंक्शन होता था तो मुझे साथ में रखती थी, मुझे साथ ले जाया करती थी। बहुत प्यार करता था सिद्ध सिद्धार्थ मुझसे। और आगे सना ये भी कहती हुई नज़र आती हैं भावुक होकर कि भगवान को शायद कुछ और ही मंजूर था। हम लाख अपने हिसाब से प्रोग्राम बना ले, लेकिन होता वही है जो भगवान ने प्रोग्राम सेट किया होता है। हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है। हम सब तो बस रंगमंच की कठपुतलियां हैं जिसकी डोर ऊपर बैठा भगवान चलाता है। वो जब चाहता है जिस डोर को हटा देता है और जब चाहता है जिसकी चाहता है उसकी डोर जोड़े रखता है। मैंने भी सिद्धार्थ के साथ मिलकर कई सारे सपने देखे थे, लेकिन सब अधूरे रह गए। अब लगता है मुझे अगले जन्म तक सिद्धार्थ का इंतज़ार करना होगा, क्योंकि इस जन्म में तो उनका मिलना मुश्किल है। सिर्फ और सिर्फ उनकी यादें हैं मेरे पास।
ये सब कहते कहते दोस्तों आपको बता दें, शहनाज काफ़ी भावुक हो जाती हैं और अपनी आंखों से आंसू पोंछते हुए मम्मा मम्मा करती करती रोती रोती आंसू को पोंछते हुए ही कहती है कि शायद भगवान उनकी परीक्षा ले रहा है, लेकिन सुख दुख जीवन का हिस्सा है। जहाँ सुख हमें खुशियाँ और प्यार देता है, वहीं दुख हमें सहने की शक्ति देता है और अंदर से मजबूत बनाता है। अब मैं अपना सारा कंसंट्रेशन सिद्धार्थ के सपने पूरे करने की तरफ लगाऊंगी और उनके सपने पूरे करूं। वेल दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या शहनाज कौर गिल punjab की कैटरीना कैफ प्यारी सी एक्ट्रेस सिद्धार्थ के सपने पूरे करके टॉप एक्ट्रेस बनेंगी या नहीं? साथ ही ये भी ज़रूर बताएं, क्या एक दिन शहनाज कैटरीना, दीपिका और आलिया को पछाड़ पाएंगी? अपने विचार दोस्तों ज़रूर लिखकर बताएं कमेंट सेक्शन में। और sidnaaz की जोड़ी के बारे में कुछ भी आपकी जो यादें हों शेयर करना चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट करके लिखिएगा। साथ ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नीचे रेड बटन पे क्लिक करके ज़रूर कीजिएगा। बेल नोटिफिकेशन ऑल पे भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर लेटेस्ट अपडेट की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आप हमारे व्लॉग चैनल को भी सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कर सकते हैं दोस्तों, प्लीज़ ज़रूर कीजिएगा क्योंकि आप लोगों के प्यार सपोर्ट की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो व्लॉग चैनल की लिंक जो है ऊपर एंड स्क्रीन पर मेंशन कर दी है मैंने, तो आप क्लिक करके हमारे नए व्लॉग चैनल पर पहुंच सकते हैं और नए नए व्लॉग्स का आनंद उठा सकते हैं। तो ज़रूर क्लिक कीजिएगा एंड स्क्रीन पर जो लिंक मैंने मेंशन की हुई है। Thank you for supporting us.